नमस्कार। स्वामी विवेकानंद, युवाओं के आदर्श। आज का दिन राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। 12 जनवरी अठारह को स्वामी विवेकानंद जी का जन्म हुआ। स्वामी विवेकानंद को आज के युवा एक मोटिवेशनल स्पीकर के रूप में भी जानते हैं। स्वामी विवेकानंद ने युवाओं को मोटिवेट करने के लिए अच्छी अच्छी बातें की। आज उनके जीवन की तीन कहानियां, तीन किस्से मैं आपको बताऊंगा जो हर परिस्थिति में इंसान को वापस उठ खड़ा होने के लिए विवश कर देती है। किसी भी इंसान को अगर मोटिवेट होना है तो स्वामी विवेकानंद की ये तीन किस्से, तीन कहानियां देख लेना। अगर आपको लगता है कि मेरा सब कुछ खत्म हो चुका और आप निराश हो, हताश हो, तो स्वामी विवेकानंद जी के जीवन से जुड़े, लाइफ से जुड़े ये तीन किस्से आपको जरूर जानना चाहिए। नंबर वन, सहन शक्ति रखना। विवादों से बचना है तो सहन शक्ति रखना। सुख शांति चाहते हो तो सहन शक्ति रखना। एक बार स्वामी विवेकानंद जी विदेश में ट्रेन में यात्रा कर रहे थे, वो भी फर्स्ट क्लास में। पूरा साधु का भेष था, वो हमेशा साधु के भेष में ही रहते थे। तो उनके पास दो अंग्रेज आके बैठे। अंग्रेज को क्या लगा कि स्वामी जी को इंग्लिश नहीं आती होगी, तो वो इंग्लिश में बात कर रहे थे और स्वामी जी के लिए भला बुरा कह रहे थे कि यार देखो देखो साधु साधु जैसे लोग भी फर्स्ट क्लास एसी में सफ़र करते हैं और ये लोगों को पैसे से सफ़र करते हैं। और वो बातों ही बातों में खूब बुराइयां कर रहे थे विवेकानंद जी, स्वामी जी की बहुत बुराइयां कर रहे थे। उनको पता नहीं था कि स्वामी जी को एक भी इंग्लिश आती है। जब टीटी आता है और टिकट चेक करता है स्वामी जी का, तो स्वामी जी उससे इंग्लिश में बात करते हैं। जब यह बात सुनकर दोनों अंग्रेज पास में बैठे होते हैं, वो बड़े लज्जित हो जाते और वो स्वामी जी से माफी मांगते कि स्वामी जी हमें माफ करना, हमें तो यह लगा था कि आपको इंग्लिश नहीं आती, लेकिन आपको तो आती, हमने आपको भला बुरा कहा, माफ करना। स्वामी जी ने क्या कहा कि मैं अपनी आलोचना बर्दाश्त करता हूं, मुझे आलोचना बर्दाश्त करने की सहन शक्ति है। इससे क्या शिक्षा मिलती है? इससे यही मिलती है कि विवाद से बचना है, सुख शांति से जीना है तो विवाद न करें, अपनी आलोचना से घबराए मत, आलोचना को सुने। अगर आप अपनी आलोचना का जवाब दोगे तो आपका खुद का समय वेस्ट होगा, आप विवाद करोगे आपका समय वेस्ट होगा। इसलिए सहन शक्ति रखनी बहुत जरूरी है। सेकंड, समस्या से भागना मत, समस्या का सामना करना। एक बार स्वामी जी मंदिर से दर्शन करके लौट रहे होते हैं, उनके हाथ में प्रसाद होता है, तो उनके पीछे पीछे बंदर पड़ जाते, स्वामी जी डर जाते बहुत और स्वामी जी तेज भागने लगते।
तो दूर बैठा एक वृद्ध व्यक्ति ये सब देख रहा था। तो उसने स्वामी जी से कहा, डरो मत, समस्या से डरो मत, उसका सामना करो। जितना समस्या से डरोगे तो समस्या आपको उतनी ही भगाएगी। इनसे डरो मत, इनका मुकाबला करो। स्वामी जी वहीं रुक जाते हैं। बंदर उनके पीछे पीछे भाग रहे होते हैं। स्वामी जी जैसे ही वृद्ध व्यक्ति की बात सुनकर वहीं रुक जाते हैं और वो बंदर के आगे खड़े हो जाते हैं और बंदरों के सामने चलते तो बंदर रुक जाते हैं, फिर बंदर स्वामी जी का पीछा नहीं करते। तो इससे क्या शिक्षा मिलती है कि जीवन में समस्या आए तो समस्या से भागना मत, समस्या का सामना करना फेस टू फेस। आप जितना ज्यादा समस्या से भागोगे ना, उतनी ही समस्या आपके पीछे दौड़ती हुई आएगी। आपके भागने से आपकी समस्या खत्म नहीं होगी, समस्या का सामना करने से आपकी समस्या खत्म होगी। स्वामी जी अपने जी-, जीवन से जुड़े इस किस्से से यही अपन को सीख देना चाहते हैं कि समस्या का सामना करना, मुश्किल का सामना करना, मुश्किलों से भागना मत। थर्ड, मुश्किल समय में धैर्य का साथ मत छोड़ना। स्वामी जी एक बार विदेश में एक धनी महिला के साथ में उनकी दोस्ती हो जाती, तो वो घोड़ा गाड़ी में बैठकर धनी महिला के साथ में एक बार बाजार जा रहे होते। तो घोड़ा गाड़ी चलाने वाला व्यक्ति रास्ते में रुकता है और कुछ पैसे एक वृद्ध महिला को और एक बच्चे को देकर आता है। तो स्वामी जी और धनी महिला सब अच्छे से देखते हैं कि यार ये घोड़ा गाड़ी चलाने वाला व्यक्ति ने उस वृद्धा को पैसे क्यों दिए और उसके पास बच्चे भी बैठे थे, उनसे बात करके क्या है। तो स्वामी जी ने इस घोड़ा गाड़ी चलाने वाले से पूछा कि वो कौन महिला है, वो कौन बच्चे हैं जिसको तुम पैसे दे के आए। तो उस व्यक्ति ने क्या कहा स्वामी जी को कि स्वामी जी मैं पहले बैंक मैनेजर था, मेरे खुद का बैंक था, किसी कारण से मेरा बैंक कर्ज में डूब गया, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी, मैंने धैर्य नहीं खोया, मैंने किसी भी तरह ये घोड़ा गाड़ी खरीदी और मैं अपने परिवार का पालन पोषण कर रहा हूं और मैं पैसे कमाऊंगा और फिर वापस एक दिन मैं अपना खुद का बैंक खोलूंगा। स्वामी जी ने उस महिला से कहा, धनी महिला से कहा कि यह व्यक्ति जरूर एक दिन भविष्य में वापस अपना खुद का बैंक खोले। तो स्वामी जी कहते हैं कि अगर मुश्किल समय में आप धैर्य का साथ नहीं छोड़ते हो, परिस्थिति चाहे कैसी भी हो, धैर्य का साथ मत छोड़ना। धैर्य आप रखोगे, हिम्मत रखोगे और मेहनत करते रहोगे ना, तो आप अपने लक्ष्य को वापस पा सकते हो। बशर्ते मुश्किल समय में धैर्य मत छोड़ना। तो उनकी लाइफ से जुड़ी ये तीन किस्से, तीन कहानियां हर किसी को भी मोटिवेट कर सकती है, हर किसी की लाइफ बदल सकती है। जीवन में मुश्किलें आती है, हजार मुश्किलें आती है, लेकिन मुश्किलों का सामना धैर्य हिम्मत से ही करना होता है। तो लाइफ में विवाद से बचना है, सुख शांति चाहिए तो आपको सहन शक्ति रखनी होगी, मुश्किल समय में धैर्य रखना होगा। और जब समस्या आए तो समस्या से भागना मत, समस्या का सामना करना। समस्या से भागोगे तो समस्या और आपके पीछे दौड़ेगी, तो समस्या का सामना हमेशा करना। तो ये तीन बातें लाइफ में स्वामी जी की हमेशा याद रखना आप।